Hello friends, welcome to online Adda for study one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा काफ़ी हॉट टॉपिक है, काफ़ी बड़ा टॉपिक है, जो अभी तक दोस्तों लखनऊ खंडपीठ के अंदर इसकी रोज सुनवाई हो रही है, लेकिन इसका कोई निस्तारा नहीं निकल पा रहा है। तो इसी पर दोस्तों आज बात कर लेते हैं, देख लेते हैं क्या डिसीजन रिजर्व होगा, क्या फिर मिलेगी अगली डेट, अगर होगा तो क्या होगा, या फिर डेट मिलेगी तो कब मिलेगी, दोनों बात दोस्तों कर लेंगे। साथ में सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को लेकर जो कल दोस्तों बवाल मच गया था उस पर ही बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले जय हिंद जय भारत का दोस्तों नारा लगाएंगे। जैसा कि आपको पता है पुलवामा में आतंकी हमले को लेकर दोस्तों जब से हुआ है तब से हम उनको श्रद्धांजलि देने के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत का नारा लगाते हैं। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं क्या आज डिसीजन रिजर्व होगा। एक्चुअली आप लोग को अगर ये बात बताई जाती है ना कि दोस्तों आज डिसीजन रिजर्व होने के चांसेस, तो आपको लगता है सर रोज ही आप लोग बोल रहे हैं, क्योंकि इकतीस तारीख से पिछली उनतीस या इकतीस तारीख से हम लोग ये बोल रहे थे कि डिसीजन रिजर्व हो जाएगा। बिल्कुल दोस्तों सही बात है, रिपोर्ट्स के आधार पर हम देखते थे कि डिसीजन जो है रिजर्व हो जाएगा, लेकिन कोर्ट के अंदर जो है कहानी कुछ और हो जाती थी, कभी कुछ कभी बारह को लेकर बहस हो रही तो कभी बी एड को लेकर बहस हो रही है, जो कि इसके अंदर के कोई मुद्दे नहीं है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों कोर्ट का समय जो है अंदर का वेस्ट किया गया या ख़राब हो रहा था, इसकी वजह से दोस्तों हमारे जो अनुमान थे वो बेकार हो रहे थे। लेकिन अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि अब क्या डिसीजन रिजर्व होगा कि अगली डेट मिलेगी। देखो एक्चुअली बात पता है क्या, मैं आप लोगों को समझा देना चाहता हूँ। जज साहब अगर एक घंटे का समय दें तो वो इसलिए दें क्योंकि अब इस केस के अंदर कुछ बचा नहीं है। कुछ बचने का मतलब पता है क्या है कि अब ऐसा हो कि भाई याची पक्ष की तरफ से किसी ने बोलना है, फिर सरकार की तरफ से कोई बोलेगा, फिर उसके बाद कोई याची बोलेगा, ऐसा कोई मैटर नहीं है। अब जो था दोस्तों सुनवाई बिल्कुल अंतिम चरण पे आ चुकी है, सबने अपने अपने पक्ष रख दिए हैं। अब डॉक्टर एल पी मिश्रा जी को कल समय दिया गया था आधे घंटे का, आधे घंटे की सुनवाई बीस मिनट वो बोले, बीस मिनट के बाद उन्होंने बोला कि अगली तारीख दे दीजिए, हम कल कुछ बोलना चाहते हैं। जज साहब ने कहा कि चलो ठीक है अगली तारीख मिल जाएगी, लेकिन कहीं ना कहीं ये है कि अगली तारीख मिलती जा रही है और स्टूडेंट जो परेशान हो रहे हैं उन, वो उनके हित जो है प्रभावित हो रहे हैं। वो चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी कोई डिसीजन आए, उन्हें पता चले हम पास हैं या फेल हैं, इसमें जाएंगे या फिर आगे की कोई तैयारी करनी पड़ेगी। तो कहने का मतलब है कहीं ना कहीं जो है प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो चुकी है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके डिसीजन को लेकर। उम्मीद है दोस्तों, फिर भी मैं कहूँगा सब्र रखो, सब्र का फल मीठा होता है, लेकिन ये भी मुझे पता है कि अगर ज़्यादा मीठा होगा तो वो सड़ जाएगा, गल जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो ऐसी कोई बात नहीं है, थोड़ा सा सब्र रखो, इसका डिसीजन जल्दी आएगा। जल्दी का मतलब है कि आने ही वाला है। हो सकता है डॉक्टर एल पी मिश्रा ने जो दोस्तों कल सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर पेश किया था, बात कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को लेकर, उस कोर्ट के ऑर्डर को दोस्तों आज जज साहब ने अच्छे से पढ़ लिया होगा, समझ लिया होगा। बिकॉज दोस्तों एक बात तो मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोगों ने कई जगहों से ये वीडियो देख ली होंगे, कई जगहों से आपने नॉलेज मतलब गेन कर ली होगी कि भाई सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है वो अलग है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती अलग है, बिल्कुल अलग है, मैं मानता हूँ आपकी बात को अलग है, लेकिन I P C की धारा के अकॉर्डिंग दोस्तों जो सुप्रीम कोर्ट का कोई ऑर्डर अगर इस किसी मैटर को लेकर आया है, जो, जो कि दोस्तों एक एग्जाम है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, कोई भी एग्जाम है, तो उस पर क्या होता है दोस्तों, दोनों जो हाई कोर्ट का हक बनता है कि उसको वो जाने, उसको समझे और उसके बाद अपना डिसीजन दे। ऐसा नहीं है कि दोस्तों उसको वो अवॉइड कर देगा, उसको नेगलेक्ट कर देगा कि सुप्रीम कोर्ट ने जो दे, दे दिया दे दिया, ऐसा कोई मैटर नहीं होता।
हाई कोर्ट को उसको कहीं ना कहीं जानना पड़ेगा, रीड करना पड़ेगा, पढ़ने के बाद ही इस मैटर को जान जो है अपना डिसीजन देंगे। तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं थी। आप लोग बोले सर इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, फ़र्क नहीं पड़ेगा वो हमें नहीं पता, बिकॉज आईपीसी के बारे में हम नहीं जानते और ना ही कोई दोस्तों यूट्यूबर जानता है। वो दोस्तों जज साहब ही हैं जो इस मैटर को अच्छे से समझेंगे, रीड करेंगे, उसके बाद इस पर जाएंगे। बिकॉज क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट दोस्तों चीफ जस्टिस, जस्टिस ऑफ इंडिया दोस्तों अगर किसी पे कोई अपना ऑर्डर देती है तो हाई कोर्ट को कहीं ना कहीं उस ऑर्डर को पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, फिर ही अगला अपना डिसीजन देगा। तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का फ़र्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा दोस्तों मैं कुछ नहीं कहूँगा। अब इस पर फ़र्क पड़ेगा तब जब दोस्तों एल पी मिश्रा इस पर बहस करेंगे। अब शिक्षा मित्रों की तरफ से वो बहस करने वाले हैं कि किस टॉपिक को लेकर दोस्तों इस पर बहस करेंगे, किस तरीके के वो साक्ष्य पेश करेंगे, वो डिपेंड करेगा दोस्तों एल पी मिश्रा के ऊपर। अच्छा, एक और बात मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, क्या आज कोर्ट में डिसीजन होगा कि रिजर्व होगा या फिर दोस्तों अगली डेट मिल जाएगी? देखो सीधी सी बात है, अगर एल पी मिश्रा जी ही आज अपना सबमिशन पूरा करते हैं और उसके बाद अगर कोई और नहीं बोलता, जैसे कि सोच लीजिए सरकार के वकील को पूछा जाएगा जज साहब ने कि आप अभी कुछ बोलना चाहते हैं अंत में, अगर वो बोलते हैं, अगर उनका सबमिशन फिर पूरा नहीं हुआ या फिर कुछ भी अगर कोई टॉपिक को लेकर उनकी कोई बहस रह गई है या फिर कोई नया टॉपिक को लेकर बोलना चाहते हैं, जैसे कि एल पी मिश्रा जी अब बोलेंगे, उनके किसी टॉपिक पे उनको कोई डाउट है या वो दोस्तों उस पर सफाई पेश करना चाहते हैं, तो हो सकता है दोस्तों सरकारी वकील को बोलना पड़ जाए। लेकिन ऐसा मुश्किल है कि वो बोलेंगे, लेकिन उम्मीद है कि अगर दोस्तों सर-, सरकारी वकील अगर बोलते हैं तो अगली डेट फिर मुकर्रर हो जाएगी। लेकिन कहने का मतलब है कि अब डेट की जो दोस्तों प्रतिक्रिया है वो ख़त्म होने वाली है। डेट, डेट आप जो सुन रहे थे तो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अगर अब डेट लगती है दोस्तों तो मुझे उम्मीद है कि लास्ट मंडे को ही लगेगी, मंडे के वाइज अब कोई डेट नहीं लगनी चाहिए। अगर फिर से डेट अगर लगती है तो कहीं ना कहीं दोस्तों हम यही कहेंगे ये एक लापरवाही है जो स्टूडेंट के साथ हो रही है, जो छात्रों के साथ हो रही है, ये नहीं होनी चाहिए। बिकॉज अब केस के अंदर कुछ भी ऐसा नहीं बचा है जो आगे सुना जाएगा। Because last L P Mishra ji ने दोस्तों बोलना है, जि-, जिसके लिए दोस्तों कल उनको तीस मिनट दिए गए थे, बीस मिनट वो बोले, उसके बाद उन्होंने बोल दिया कि हमें अगली तारीख चाहिए इस पर बहस करने के लिए। तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को लेकर दोस्तों आज बहस होगी, होगी कि नहीं होगी, कितनी बहस होगी, जज साहब उस पर बहस करवाना चाहते हैं कि नहीं करवाना चाहते, वो डिपेंड करेगा दोस्तों जज साहब के ऊपर। ऐसा नहीं है कि बस कि एल पी मिश्रा चाहेंगे कि मैं सुप्रीम कोर्ट में बहस करना चाहता हूँ, क्योंकि जज साहब चाहेंगे तभी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के ऊपर कोई बहस होगी। बिकॉज जज साहब इसके बाद अब डिसाइड करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर इसमें एलिजिबल होगा कि नहीं होगा। तो दोस्तों आज की पल पल की अपडेट मैं आप लोगों को प्रोवाइड करता हूँ। पल पल की अपडेट के लिए दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को दबा लें जिससे कि आप सभी को नोटिफिकेशन मिलते हैं। मिलेंगे दोस्तों अगली अपडेट में। अगली अपडेट आप लोगों को मिलेगी ढाई बजे या तीन बजे के अराउंड। तो अपडेट लेने के लिए दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर करते रहिएगा, चैनल पर विजिट करते ही आपको अपडेट मिलती रहेगी। So guys thank you, thank you watching this video.